सागर जिले की सुरखी विधानसभा में होने वाले उपचुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी पारुल साहू के समर्थन में जनसभा को संबोधित करने प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ दोपहर 12:30 बजे जैसीनगर पहुंचे थे, जहां बड़ी संख्या में कार्यकर्ता मौजूद थे। इस दौरान सभा को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि राजनीति का स्वरूप कैसा हो गया है। कहा जा रहा है संविधान जब सब बिकने लग जाए तो फिर गांव में सरपंच की भी बोली लगेगी। इन लोगों ने प्रदेश को कलंकित किया है। हमने वोट से सरकार बनाई थी, इन्होंने नोट से सरकार बनाई है। सागर जैसीनगर से अनिल शर्मा के साथ सलमान कुरैशी की रिपोर्ट।
पाप मैंने किया था? मैंने कौन सा पाप किया था जब मैंने पेंशन बढ़ाई? मैंने कौन सा पाप किया था जब मैंने 27% अपने पिछड़ी जाति के आरक्षण का निर्णय लिया? कौन सा पाप मैंने किया था? ये आप सबके सामने है। और मैं तो आपसे कहता हूं, इनके 15 साल देख लेना, स्कूल में शिक्षक नहीं, अस्पताल में डॉक्टर नहीं, डॉक्टर के पास दवाई नहीं, टंकी की का पाइप नहीं, खंबे में तार नहीं, तार में बिजली नहीं। ये तस्वीर है। किसान बिना काम के, किसान बिना दाम के, नौजवान बिना काम के। जनता पूछ रही है, शिवराज तुम किस काम के? आपकी दुनिया कुछ और थी, हमारे बुजुर्गों की दुनिया कुछ और थी, आज ये नौजवानों की दुनिया कुछ और है। आज का नौजवान में एक तरफ है, आज का नौजवान जो भटक रहा है, यही नौजवान जो यहां खड़े हैं, आप नारे लगा रहे हैं, आप ही मध्यप्रदेश के भविष्य हैं, आप ही मध्यप्रदेश का निर्माण करेंगे। पर अगर आपका भविष्य अंधेरे में रहा, कैसा मध्यप्रदेश बनेगा भविष्य में? ये नौजवान में जो तरफ है, कोई ठेके की तरफ नहीं है, कोई कमीशन की तरफ नहीं है, ये तो व्यवसाय का मौका चाहते हैं, ये अपने हाथों को काम चाहते हैं। और शिवराज जी, आपने तो 15 साल में जितने उद्योग मध्यप्रदेश में लगे नहीं, उससे ज्यादा उद्योग तो बंद हो गए। ये उपचुनाव नहीं है, ये मध्यप्रदेश के भविष्य का चुनाव है। मध्यप्रदेश का भविष्य आपके हाथ में है। हमारे पारुल साहू जी तो हमारा चिन्ह है, इस चुनाव की चिन्ह है। ये समाज सेवक रही है, इनके परिवार से मेरे बहुत पुराने संबंध हैं, संतोष साहू जी से। पारुल साहू जी राजनीति व्यक्ति नहीं है, ये समाज सेविका है। और मुझे पूरा विश्वास है ये तो आपकी सेवा करेंगी। और मैं इनसे कहना चाहता हूं, मेरा कुर्ता भी खींच लेना अगर तेरी मदद ना होए। उन्होंने सौंपा ऐसा प्रदेश जहां आत्महत्या में मध्यप्रदेश नंबर 1, बेरोजगारी में नंबर 1, भ्रष्टाचार में नंबर 1, महिलाओं पर अत्याचार पर नंबर 1, ऐसा प्रदेश मुझको सौंपा। कौन सी चुनौती नहीं थी हमारे सामने? हमारे कृषि क्षेत्र की चुनौती, हमारे किसान जिसका जन्म कर्जे में होता है, जिसकी मृत्यु कर्जे में होती है, हम कृषि क्षेत्र में कैसे क्रांति लाएं? हमने शुरुआत करी, कर्जा माफ की। आप जिनका कर्जा माफ हुआ है गवाह हैं, अपने प्रदेश के लगभग 27 लाख किसान गवाह हैं कि हमने 27 लाख किसानों का कर्जा माफ किया। दूसरी किस्त चालू थी, तीसरी किस्त हम जून से शुरू करने वाले थे, जहां हर किसान का कर्जा माफ हुआ। और शिवराज सिंह जी कहते हैं किसानों का कर्जा नहीं माफ हुआ। हाँ शिवराज जी, हमने आप जैसे किसानों का कर्जा माफ नहीं किया और आगे भी नहीं करेंगे। हम उनका किसान का कर्जा माफ करेंगे जो गरीब किसान है, जो इनकम टैक्स देने वाले, जो बड़े बड़े पद पर रहने वाले किसान हैं, उनका कर्जा हम माफ नहीं करते। ये शिवराज सिंह जी समझ लें। मैं तो कहता हूं शिवराज सिंह, आप यहां आते इतनी सारी बातें करते, चलिए खड़े हो जाइए मंच पर मेरे साथ, ये जनता तय करेगी, ये जनता तय करेगी कैसे आपने हमारे किसानों को कहते मैं किसान का बेटा हूं, संविधान की नींव ना हिलाएं, पर अगर बिकने लग जाएंगे तो अब अगली दफे सरपंच के चुनाव की भी जरूरत नहीं है। गांव में बोली बोल लेना और सरपंच बन जाएगा। ये हालात होने वाले हैं। मैं तो कहता हूं, बुजुर्गों से कहता हूं, अपने माताओं से कहता हूं, आपको इस संविधान की रक्षा करनी है, आपको इन नौजवानों को आगे आने वाली पीढ़ियों की रक्षा करनी है, क्योंकि ये बाबा साहब अंबेडकर जी ने हमें संविधान दिया था, हमारे भारत का, जिस पर हमें गर्व है। पूरे विश्व में जाओ, भारत के संविधान का जिक्र होता है। और आज क्या पहचान बनी, पूरे देश भर में जाओ कहते हैं मध्यप्रदेश तो बिकाऊ प्रदेश है। सागर सुर्खी की बात करो, कहेंगे सागर सुर्खी तो बिकाऊ जगह है, बकाऊ क्षेत्र है। कितना कलंकित किया, कितना कलंकित किया हमारे प्रदेश को, हमारे सागर और सुर्खी को कितना कलंकित किया। और सरकार बनानी थी, शिवराज जी को इतनी तड़प थी, 15 साल मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का रहा। मध्यप्रदेश की जनता ने कांग्रेस की सरकार बनाई, हमने वोट से सरकार बनाई, इन्होंने नोट से सरकार बनाई। और आप गवाह हैं, आप गवाह हैं। छोटा सौदा तो छिप जाता है पर बड़ा सौदा छिपता नहीं है। ये कितना बड़ा सौदा किया, ये आज तस्वीर आप सबके सामने। 15 साल के बाद कांग्रेस की सरकार 15 महीने के लिए बनी। कैसा प्रदेश हमें सौंपा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।